Hello guys, welcome back to my channel salon secret by Preeti में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के लिए फुल हैंड्स की rica Wax का वीडियो लेकर आई हूँ। मैं अपने पार्लर में कैसे rica Wax करती हूँ, आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें अच्छे से दिखाऊंगी। तो हमने सबसे पहले पूरे हाथ पे अच्छे से पाउडर लगा लिया है। अब हम wax अप्लाई कर रहे हैं। स्पैचुला को लेकर एकदम पतली पतली लेयर wax, rica Wax को अप्लाई किया जाता है। हनी wax का भी यही मेथड है, rica Wax का भी करने का यही मेथड है। आपको दोनों wax एक ही तरीके से करनी होती है, बस दोनों की कंसिस्टेंसी अलग होती है और दोनों के मतलब वो करने का तरीका एक ही जैसा होता है, बस उसका जो इफ़ेक्ट होता है, हमारे जो उसके फ़ायदे होते हैं वो दोनों के अलग-अलग होते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं मैं अच्छे से स्किन को स्ट्रेच करके wax का एप्लीकेशन एप्लीकेशन कर रही हूँ। तो एप्लीकेशन भी वैक्सिंग में बहुत मैटर करता है। आप कहीं पतला कहीं मोटा लगा दोगे तो उससे भी नहीं चलेगा और मतलब एक हिसाब से ही लगना चाहिए। तो आप लोग देख सकते हैं ऐसे ही आपको हमेशा उसके अपोजिट पुल करना होता है। जिधर भी आपके हेयर की ग्रोथ है उसी ग्रोथ के अकॉर्डिंग आपको wax अप्लाई करनी है और उसके अपोजिट आपको पुल करना है। ये wax करने का एक तरीका होता है। तो हमारे क्लाइंट के हेयर ऐसे सीधे सीधे थे तो हम लोग ऐसे ही इनका wax अप्लाई करके इसका अपोजिट पुल कर रहे हैं। बाकी हनी wax और rica Wax का अगर बात किया जाए तो rica Wax ही सबसे बेस्ट wax होती है। वो थोड़ी कॉस्टली होती है लेकिन इसके फ़ायदे भी बहुत सारे होते हैं। rica Wax से आपको इतना पेनफुल भी नहीं होता जितना हनी wax आपके लिए पेनफुल होती है। ये हमारी स्किन को भी मॉइस्चराइज़ कर देती है, ये पूरी एक लेयर निकाल देती है, केवल हेयर को नहीं निकालती, स्किन की एक डेड स्किन की लेयर निकाल देती है, जिससे कि जितनी भी डेड स्किन होती है वो भी निकल जाती है। तो rica Wax के तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। ये wax आप कभी भी करोगे तो ये आप कभी भी इसको पानी से रिमूव नहीं होती है, हमेशा ऑयल से ही रिमूव होती है, क्योंकि ये एक लाइपोसॉल्युबल wax है, ये ऑयल बेस्ड wax है जो कि केवल ही केवल ऑयल से ही रिमूव होती है। तो अगर आपके हाथ में कितना भी अगर wax लग जाए, चिपचिप होता है, तो आप पानी से wax करोगे वो नहीं छूटेगी। हमेशा आपको इसको हमेशा ऑयल से ही wax करनी, वो रिमूव करना चाहिए। तो मैं अपने पार्लर में तो कोकोनट ऑयल का यूज़ करती हूँ, इसका wax का भी ऑयल आता है, पर मुझे स्किन के लिए कोकोनट ऑयल बेस्ट लगता है तो मैं उसको यूज़ करती हूँ। बाकी ये तरीका है करने का, हैंड्स को हमेशा, स्किन को हमेशा टाइट रख के ही wax की जाती है, कभी भी आप इसको लूज़ नहीं छोड़ सकते हो। अगर लूज़ आप छोड़ोगे तो वहाँ पे आपकी स्किन पील हो जाएगी।
नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस है कि आपकी स्किन वहाँ पर पील हो जाएगी। तो इसलिए हमेशा स्किन को अच्छे से स्ट्रेच करके ही करें और हमें ही क्लाइंट को बताना होता है कि आपको हैंड्स कैसे मूव करने हैं, कैसे स्ट्रेच करने हैं। क्लाइंट को ये चीज़ें नहीं पता होती हैं तो हमेशा इस चीज़ को बताइए कि आप हाथ को टाइट रखिए मैम, या आपको भी अपने दूसरे हाथ से एक हाथ को अच्छे से होल्ड करना है, उसके बाद आपको वैक्सिंग करनी है। rica Wax जो होती है वो वैक्सों में सबसे अच्छी wax मानी जाती है। ये हमेशा आपकी टैनिंग को बहुत अच्छे से रिमूव करती है और आपकी हेयर की ग्रोथ को भी लेट कर देती है। इससे आपके हेयर there में भी आते हैं और कंसिस्टेंसी भी उनकी काफ़ी कम हो जाती है इस wax को कराने से। अगर आपकी ग्रोथ एक महीने में आ जाती है तो इससे आपकी ग्रोथ कम से कम डेढ़ से दो महीने में आएगी। मतलब ये अगर आपको हंड्रेड परसेंट हनी wax कराने में पेन होता है तो आपको इसको कराने में ट्वेंटी परसेंट पेन होगा, केवल और केवल ट्वेंटी परसेंट। मैं ये नहीं कहती कि इसको कराने से एकदम पेन नहीं होता है, लेकिन कम पेन होता है। जैसे मैं कर रही हूँ, अगर आप मेरे तरीके से करेंगे तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी wax करने में। तो आप लोग प्लीज़ स्किन को अच्छे से स्ट्रेच करके wax करें, इससे क्लाइंट बहुत ही सेटिस्फाइड होते हैं। इसकी आपको बहुत ही पतली पतली लेयर अप्लाई करनी है, बहुत ही थिकी लेयर आपको नहीं अप्लाई करनी है। तो इस बात का भी आपको ख़ास ख्याल रखना होगा कि इसकी बहुत पतली पतली लेयर आप अप्लाई करिए और एकदम अच्छे से पुल करिए उसको। मतलब आप स्किन को हमेशा टाइट करके रखिए, आपको लूज़ स्किन नहीं छोड़ना है। और उसको अपोजिट साइड, कुछ लोग पट्टी जब इस स्ट्रिप जब खींचते हैं तो बहुत दूर तक खींचते हैं, लेकिन ये भी नहीं अच्छा लगता है। हमेशा आप उसको खींचे झटके से, लेकिन आपका हाथ बहुत दूर तक नहीं जाना चाहिए, वो भी देखने में बहुत ही अनप्रोफेशनल लगता है। इसलिए आप लोग इन सब चीज़ों का, छोटी-छोटी बातों का भी बहुत ध्यान रखना होता है वैक्सिंग करने में, वरना वैक्सिंग से बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो आप लोग भी ऐसे ही वैक्सिंग करें जैसे मैं कर रही हूँ। आप लोग कभी बीच के एरिए में जो हमारा हाथ जहाँ से मुड़ता है वहाँ पे भी आपको बहुत थिकी लेयर नहीं लगाना होता है, क्योंकि वो भी आ, स्किन निकलने के चांसेस होते हैं वहाँ पे। इसलिए मैं, आप देखिए वहाँ पे हल्का सा मेरा wax नहीं लगा है, क्योंकि आप केवल वहाँ पे स्ट्रिप भी मूव कर दोगे उससे भी निकल जाता है। वहाँ आपको बहुत ज़रूरी नहीं है कि आप wax अच्छे से लगाइए। तो आप ये सब सेंसिटिव एरिया का भी अच्छे से ध्यान रखिए कि आप ज़्यादा मतलब बहुत इसकी सेकंड लेयर भी लगाने में ख़तरा होता है, क्योंकि स्किन निकलने का डर होता है, स्किन पील होने का डर होता है। तो इसलिए आप कोशिश करें कि एक बार में ही आपके सारे हेयर अच्छे से रिमूव हो जाएं। अब आप देख रहे होंगे मैं हर एक हिस्से में बहुत अच्छे तरीके से हाथ उनका टर्न करवा के कर रही हूँ। तो आप इस चीज़ का भी ख्याल रखें कि आपको हाथ कैसे क्लाइंट का रखवाना है वैक्सिंग के टाइम में, ये भी आपको ही क्लाइंट को बताना होगा और कोई नहीं बताएगा। तो इसलिए इस चीज़ का भी बहुत ही ख़ास ख्याल रखें कि हाथ को आपको किस तरीके से करवाना है, कैसे टाइट रहेगा, किधर की ग्रोथ है, इन सब चीज़ों को अगर ध्यान में रखते हुए आप वैक्सिंग करेंगे तो आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। मैंने ये rica Wax करी हुई है, ये मेरी एलोवेरा फ्लेवर की है rica Wax, इस वजह से इसका शेड लाइट ग्रीन कलर का है। इसमें कई सारे शेड्स आते हैं, चॉकलेट, एलोवेरा और भी बहुत टाइप के आते हैं। आपको जो सही लगे ले सकते हैं। rica Wax तो बेस्ट होती है, आप कोई भी फ्लेवर यूज़ करिए उसका कोई मैटर नहीं है। आपका करने का तरीका मायने रखता है। तो मैं honey wax, chocolate wax, Rica wax में से rica Wax ही मेरे लिए बेस्ट है, मैं तो उसको ही ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। क्लाइंट को भी सजेस्ट करती हूँ, बस ये थोड़ा कॉस्टली होती है तो बजट के अकॉर्डिंग ही इंसान कराता है। तो ये मेरी क्लाइंट है, इनका मैंने rica Wax ही किया है, आप देख सकते हैं बहुत ही ईजिली इनकी wax हो गई है। बात करते करते आप देखिए इनके दोनों हाथों में मैंने wax कर ली है। अब मैं लगाऊंगी इनके लोशन। लोशन आप रिका का लोशन भी लगा सकते हो, रिका का प्री और पोस्ट दोनों आता है, आप वो भी यूज़ करते हो। मैंने यहाँ पे नारियल का ऑयल लिया है, इससे अच्छे से मसाज करते, क्योंकि wax के बाद जब आप मसाज कर देते हो तो जो झुंझुनाहट होती है वो भी नहीं होती है और किसी भी तरीके का साइड इफ़ेक्ट होने के, यानी कि जो थोड़े बहुत दाने आने वाले होते हैं वो भी हमारे मसाज से सही हो जाते हैं। इसलिए हमेशा मसाज ज़रूर करना चाहिए। Thanks for watching.